दोस्तों, कोलकाता से शर्मनाक हार के बाद mumbai indians हुई प्लेऑफ से बाहर तो रो पड़े Rohit Sharma, लेकिन फिर जसप्रीत bumrah ने जो किया उसने सभी का दिल जीत लिया। जी हां दोस्तों, मुंबई और कोलकाता के बीच खेले गए बेहद ही रोमांचक मुकाबले में कोलकाता ने पहले बल्लेबाजी की और मुंबई को 170 रनों का टारगेट दिया। लेकिन जब इस टारगेट को चेज करने मुंबई के बल्लेबाज मैदान में आए तो कोलकाता की लाजवाब गेंदबाजी के आगे मुंबई का कोई भी बल्लेबाज टिक नहीं सका। महज 65 रन पर ही मुंबई के 6 बल्लेबाज आउट हो चुके थे, लेकिन उसके बाद भी सूर्यकुमार यादव ने मुंबई को जीत दिलाने की भरपूर कोशिश की। उन्होंने 56 रनों की एक अच्छी पारी भी खेली, लेकिन उनके आउट होने के बाद मुंबई की टीम 145 रन बनाकर ऑल आउट हो गई और कोलकाता ने 24 रनों से मुकाबले को जीतकर मुंबई को प्लेऑफ से बाहर का रास्ता दिखा दिया। मुंबई को प्लेऑफ में जाने का बस यही एकमात्र रास्ता था। अगर मुंबई यह मैच जीत जाती तो उनके लिए प्लेऑफ के दरवाजे खुले रहते, लेकिन हार्दिक की कप्तानी में मुंबई प्लेऑफ से बाहर हो गई और इसी बात से हार के बाद Rohit Sharma बेहद भावुक थे। उनकी आंखें नम थीं, लेकिन तभी Rohit Sharma को भावुक देख जसप्रीत bumrah रोहित के पास जाकर उन्हें गले लगाते हैं और उनका हौसला बढ़ाते हैं, जैसा कि आप इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों, मुंबई की इस हार की सबसे बड़ी वजह क्या रही? Hardik Pandya की खराब कप्तानी या फिर कुछ और? हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और खेल जगत से जुड़ी ऐसी ही और भी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।